नमस्कार मैं एमन सर्माग, सुराज एक्परिस की खास प्रोग्राम पारा मुहला चिनोवी हल्ला में हाँ आप पहुचे हैं वाइट करमांग 29 गुरु गोविन सिंग वाइट इस वाइट में वरतमान पारसद मिलिन गौतम जो की कॉंग्रेस से हैं यहां जानने की कोशिस करेंगे कि वरतमान पारसद मिलिन गौतम ने यहां पर कितना विकास पात साल में किया है क्या काम अधूरे रह गये हैं और क्या काम यहां पर पूरा किया गया है जो चुन कर पारसद आये थे, विकास की तस्वीर यहाँ पर कितना उन्होंने पेस किया है और कितना विकास यहाँ पर पांस साल पे हुआ है। तो लोगों से जना जानने के ग computer करते हैं. पास साल में कितना अभी कास है अपर भारदमान पारसाद हो ने किया है. हमारा पारसाद तो अच्छ काम किया है. पानी वानी का बिवहस्था करवाया है. बस हमारा सदनामी पारमें रोट को नहीं बनवाया हैं. के लिए दिये थे बोले हैं रोड का कार्या तो हुठ यह नहीं प Chemical선 के लिए की ये रूड कार्ये हैं तो उस में क derivative काम आए हो करके अस्वासन दिये हैं पहले समस्यां थी वाड में जिसके बाद ये पारसाद ने दूर किया हो पानी के बहुत बड़ा समस्या था उसके लिए हमारा मिलिन कौतम जी उसका समस्या को दूर किया पहले से अच्छे नाई कर चुका है हो गया है उटकाटन भी हो गया है उसके एक हेला इक बार उससे पहले कहीं नहीं पढ़े रहे फिर उसके बाद उसको पिल ले देक उठा के लेगे जाते हैं बहुत परसानिया भी दियें बार्साथ कर लोगे पर काम में थोड़ा कम जोरी कर देते हैं ना इसके लाब मनुरंजन के कोई एक दो बड़ा भवान ऐसा बना हो या अंगन बाड़ी के लिए बना हो सुलब सो चले है अभी बहुत बहुत पुराना है अभी जो चुनाओ होना है उसमें क्या मुद्दे होंगे आपकी नजर में अगर देखा जाये तो क्या मुद्दे ऐसे नजर आ रहे हैं और किसको किस अधार पर आप वोड़ डालें अभी मुद्दा तो वही है नाली शड़ाक पानी लाइट शापसपाई का ही मुद्दा है अब जुन को देखें हैं जो पारसर अभी बनेगा उनसे देखेंगे अभी तो कुछ और भावान वन तो यहां तो निर्मान हुए नहीं है पानी की समस्या तो अभी ठीक है फिलाल शे करोड का प्रस्ताव की हो गया है उद्गाटन भी हो गया है पानी की चालू नहीं हुआ है पाईपलैन बोले पाईपलैन चालू होगा अभी नहीं हुआ है फिलाल बाकी बोर तो बहुत जगा करवाएं मिलिन कौतम ने रोड भी कई कई बना है दोचारी जगह छुटा हुआ है बाकी तो ठीक है साफ सफाई भी तो इससे तरह से काम उसने किया पूरा पांस साल में सब समाज को भी लेके चला और सब के सुख दुख में भी पहुंसता था और अच्छा काम किया इसलिए इस टैप कही पारसाद चाहिए बड़ी बात आपने कहीं कि कि किसी भी वाड पारसाद का यह दायित होता है कि परिवार वाड के लोगों को परिवारों समझ सराध को पूरी अच्छे तरीके से हुजया है और अपना समस्या गली में भी होगाए विकाज बजगे हमारे संतनावी पारा और ताज नगर में भी हो गया है चुनावी मोहल अभी वर्तमान में ठीक है और हमारे जो पंडरी स्कूल है खास उसको ध्यान कोई नहीं दिया जा रहा है वहाँ बच्चे लोग भी सिख्चा बहुत कम लोग है और पढ़ाई भी कम होती है मेरे को सिख्चा प्रती ज्यादा जागुरू करना है पार्षद को आगवत कराया गया है पार्षद करते करते बीच में चज्जा भी गिर चुका था उसमें हमारे पार्षद जी आया थे उनका भी समाधान की अर्षद करते हैं जरजर हो चुका है पूरा और दूसरी बात जनता की जो समस्च्या है सुलब आप सुबह भीड रहता है उस सुलब के लिए हमने कई बार बोल चुका है हमारे पार्षद जी महटे जी कि मोटे जी भी जिए पानी रहता है साल में और श्यमें ने पानी नह और गंदगी इतना रहता है कि पानी पेसाब करना मुश्कल है और पारशत को भी बताते हैं साब सफ़ई करवाओ तो साब सफ़ई में ध्यान नी देता है हाँ अब ताव श्कूल के लेकर क्या बोल रहे थे श्कूल का बिया पुरा जरजर हो चुका है उसका दिवाल भी गिड़ चुका है और अपल लों जा के बोले भी थे तब भी से कोई सुनवाई नी यहां क्या बड़े मुद्दे हैं भी या इस बार चुनाओ होने वाला है एक इस तारीक को क्या बड़े मुद्दे रहे हमारे इंसे पूछी इधर आउट शोग भाई देकि हमारे वाड में सबसे बड़ा मुद्धा तो पानी का है और पानी का मुद्धा कभी अभी हमारे राज्य सरकार ने अभी नवी जनाक अंतरगत में 5 कडूर, 72 लाग का संसन किया गया है और लगभग हमारे इस वाड में लगभग साड़े नौ करोड का मेरे हिसाब से बजट बता रहा हूँ इतने का विकास हुआ है पर क्या है उसके बाजित भी विकास तो रुकता ही है लेकिन मैं समझता हूँ कि हमारे जो पारसत अभी बरतमान के थे जो पूर पारसत के समय से बहुत ही काम हुआ है और अभी कुछ काम बचे हैं जो नेक्स टम अभी हमारे जो पारसत जीत के आए हमारे पार्टी के वो करेंगे पर ये बात जरूर है कि हमारे जो अभी इस वाड को पानी का समझा है वो भी हमारे विधान सभा में हमारे विधाय के माध्धम के द्वार पानी टंकी का मांग है हमारी जो मेरे ख्यास से विधान सब्सक्राइब बात चल रहा है कि पानी टंकी बने लगबक काम पूरे हुए हैं लगबक काम हुए हैं बहुत कुछ हुआ है यहां पाइपलाइन बीचे हैं अभी नया पाइपलाइन और बीचेंगे फिर उचके बाद एक टंकी बनना है रोड बने हुए है कई सारे नल लगे हैं टंकी लगे है गुरु गुएन सिंग वाट के लोगों का कहना है कि जो अरतम थोड़ा अच़्े से नी ओपाए है सो लग पे सामने कितना गंदगी वहां से खुझानने से भी तौह यह सफाई मतलब बना के छोड़ दिया है से ऐसा हो गया है सफाई नाली की सफाई नाली का भी सफाई होते समय समय होते हैं उठो लेट बहुत समय लग जाते हैं बस यहीं है पानी प्रयाब तोर पर अधा वाट पे पानी के समस्या है आप चुनाओं में रहेंगे आपड़ने जाएंगे मुद्धे क्या सुच रवोट देंगे आप देखेंगे जै जीकिके देखेंगे अगरे zapab करेंगे आने वाला पीडियाया sorry काम करेंगे दैलेंगे लोट देखेंगे लुपि देखें ने थे होड़े बच्चे लोको बिजा सभी है पढ़ाई दुनिया जब दियान दे उसे पार्साइब चुनेंगे हम अभी पाँ साल में अच्छा हुआ है आपर विकास हुआ है? काम तो अच्छा किया है पहले है पहले है और कुछ पाकी है वही सफाई को लेकर के अभी कुछ है अभी कुछ पल है कि दिखाई अभी साफाई ठीक है अभी बागी सब ठीक है अभी गुरु गोईन सिंग वाइट के पार्साज मिलीन गौतम की काम काच को लेकर यहां की जो जनता है जो आम लोग है जो वाड़ वासी है वो काफी खुस नजर आ रहे हैं उनका कहना है कि जो मुल्फिश स्विजाय रहती है सड़क पानी बिदली उसको लेकर काम हुआ है हलाकि इस वाड़ में सफाई एक बड़ा मुद्दा है और लोग यहां कर रहे हैं कि चुनाव में बड़ा मुद्दा हो सकता है विकास की बात की जाए तो पांस साल में काफी कुछ यहां पर हुआ है बहुत अच्छ तरीके से यहां पर लोकों पानी नसी बहुत हो रहा है इसके अलाबा सड़क की बात की जाया है रह गए हैं केमरेमेंट जुगननाद के साथ है मुल सर्मा सुराज एक पूरे सराइपन